क्वेश्चन क्या है? A particle falls from a height h on a fixed horizontal plate and rebound. तो मान लेते हैं कि ये फिक्स्ड हॉरिजॉन्टल प्लेट है, इसके ऊपर एक ऑब्जेक्ट गिरता है, कितनी हाइट से? एच हाइट से ये इसके ऊपर गिरता है, एच हाइट से ये इसके ऊपर फॉल करता है एंड रीबाउंड, और ये वापस जाता है। If coeffic-, if E is the coefficient of restitution, the total distance traveled by the particle before it stops rebounding. तो होगा क्या, ये ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे गिरेगा और कोलिजन होने के बाद वापस जाएगा, लेकिन कोलिजन इनइलास्टिक है तो वापस ओरिजिनल हाइट पे नहीं जाएगा, कुछ कम हाइट पे जाएगा, उसके बाद वापस आएगा, एक और बार कोलाइड करेगा, फिर और कुछ हाइट तक रिबाउंड करेगा, लेकिन वो पुरानी वाली हाइट के बराबर नहीं होंगे, उससे कम होंगी। इस तरह ये प्रोसेस रिपीट होगा यहाँ तक कि ऑब्जेक्ट कैसा हो जाए, ऑब्जेक्ट रेस्ट में आ जाए। हमको पता करना है कि ये total distance, total distance travel by the particle before it stops rebounding. तो ये मैंने डायग्राम ऐसी बताई, लेकिन एक्चुअल में कोलिजन ऐसा होगा, ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आया, फिर वापस ऊपर गया, फिर और नीचे आया, फिर और, और ऊपर और नीचे, इस तरह ये वर्टिकल डायरेक्शन में ही मोशन करने वाला है। समझ रहे हैं आप? ठीक है, हमको ये टोटल हाइट पता करना है, टोटल डिस्टेंस पता करना है कितना होगा। सो एक बात तो क्लियर है कि ये इनिशियल पॉइंट होगा और ये पहले कोलिजन के लिए फाइनल पॉइंट होगा। यहाँ पे कोलिजन स्टार्ट होने वाला है, इस जगह पर कोलिजन स्टार्ट होने वाला है, उसके बाद वो वापस जाएगा, वापस कितनी हाइट तक जाएगा, मान लेते हैं वो एच हाइट तक दोबारा राइज कर रहा है, मान लेते हैं कि वो एच, एच तो हमने कंसीडर कर लिया, मान लेते हैं कि वो अब राइट, राइज करने वाला है एच वन हाइट तक, उसके बाद वो और वापस आएगा, वापस आने के बाद और कुछ हाइट तक राइज करेगा एच टू, और ये सिलसिला चलता रहेगा। यानी टोटल डिस्टेंस जो वो ट्रैवल करेगा, टोटल डिस्टेंस की इक्वेशन हम लोग लिख सकते हैं, टोटल डिस्टेंस वो ट्रैवल करेगा यानी एच टोटल बराबर होना चाहिए पहली वाली हाइट जिसको हम एच कह रहे हैं, उसके बाद की हाइट एच वन, नहीं उसके बाद एक और बार एच वन, इसका मतलब H one plus H one, क्योंकि जाने वाला और ये आने वाला टोटल डिस्टेंस में तो दोनों काउंट होंगे ना। उसके बाद यहाँ वो रिबाउंड होगा, तो नीचे आते हुए और ऊपर जाते हुए दो डिस्टेंस कवर करेगा, इसका मतलब H two plus H two, और ये सिलसिला चलता रहेगा। यानी हम लिख सकते हैं कि टोटल हाइट की इक्वेशन बन जाएगी H plus H one plus H one कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एच वन, और H two plus H two कितना हो जाएगा, two H two plus three H three, नहीं sorry two H three plus so on, और ये सिलसिला चलता रहेगा। ठीक है जी, तो पहली बात ये एच हमको मालूम करना है, ये एच हमको मालूम करना है, एच तो हमको मालूम है। अगर हम कोलिजन के ताल्लुक से सोचें तो इस जगह पर पहला कोलिजन होने वाला है। अगर ये एच हाइट से ऑब्जेक्ट को ड्रॉप किया जाए, इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, इनिशियल वेलोसिटी जीरो होगी, तो पहले कोलिजन के पहले उसकी वेलोसिटी कितनी होगी। इस जगह पर इनिशियल वेलोसिटी यू, हमको फाइनल वेलोसिटी पता करना है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में मोशन है तो acceleration due to gravity g के बराबर होगी। इक्वेशन बनेगी v square is equal to U square plus two A S, है ना, टू ए एस। मदद करें मेरी, ये फाइनल वेलोसिटी है <clears throat> कोलिजन से पहले वी स्क्वायर, वो हम मालूम करना चाहते हैं। इनिशियल वेलोसिटी कितनी, जीरो का square zero, two times of acceleration कितना जी, और डिस्टेंस कितना कवर किया एच। यानी हमको पता चला कोलिजन के पहले की वेलोसिटी कितनी है, under root two G H, under root two G H. इस वेलोसिटी से, से ये सरफेस पर टकराया और जो वापस गया उस वेलोसिटी को नाम देते हैं वी वन।
V1 क्या है? जिस वेलोसिटी से वो वापस गया। ये ऑब्जेक्ट है, ये बॉल है जो कोलिजन कर रहा है, और दूसरा सरफेस कौन सा है? दूसरा सरफेस ग्राउंड है जिसके अंदर कोई वेलोसिटी में चेंज होने वाला नहीं है। वो पहले भी रेस्ट में था, बाद में भी रेस्ट में होगा। इसका मतलब हम लिख सकते हैं coefficient of restitution, relative velocity of separation. Collision के पहले की वेलोसिटी कितनी? कोलिजन के पहले की वेलोसिटी v और बाद की वेलोसिटी कितनी? V1। तो relative velocity of separation v1 होगा क्योंकि दूसरा ऑब्जेक्ट तो रेस्ट में है, और अप्रोच v के बराबर होगा। यानी हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं? E बराबर v1 upon, अभी हमने v कैलकुलेट किया, v का वैल्यू कितना आया? V का वैल्यू आया है under root two G H. यानी हम लिख सकते हैं v1 बराबर E under root of two G H. इतना समझे? ये है v1। ये कौन सी वेलोसिटी है? जिस वेलोसिटी से वो कोलिजन करने के बाद वापस ऊपर की तरफ जाएगा। अब इस वेलोसिटी का यूज़ करके हम पता करेंगे कि h1 की वैल्यू कितनी, h1 की वैल्यू कितनी। अच्छा एक बात बताइए, इस वेलोसिटी के साथ वो टकरा कर वापस जा रहा है तो जिस फाइनल पॉइंट पर वो पहुंचेगा उस जगह पर उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? उस जगह पर उसकी वेलोसिटी हो जाएगी जीरो, जिसको हम फाइनल वेलोसिटी कहेंगे। और ये पाथ के लिए v1 हो गया इनिशियल वेलोसिटी, v हो गया फाइनल वेलोसिटी और एक्सेलरेशन डाउनवर्ड डायरेक्शन में। इक्वेशन कौन सी यूज करेंगे? V square is equal to U square plus two A S plus two A S, जो, तो जो यहाँ हो जाएगा two G H. Final velocity zero, final velocity zero. Initial velocity कितनी? इनिशियल वेलोसिटी अभी हमने निकाले हैं। इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? इनिशियल वेलोसिटी मतलब इस जगह पे सेकेंड कोलिजन होने के बाद, सॉरी फर्स्ट कोलिजन के बाद की वेलोसिटी v1, वो इस पाथ के लिए इनिशियल वेलोसिटी हो जाएँगी। तो u की जगह कितना लिख लूँ? v1 का square plus two times of acceleration कितना है? ऊपर की तरफ ऑब्जेक्ट जा रहा है, एक्सेलरेशन नीचे की तरफ, तो माइनस जी लिखना चाहिए। और h क्या होगा? जिस हाइट पर पहुंचकर वेलोसिटी जीरो हो गई, जिसको हम h1 कह रहे हैं। ये इक्वेशन समझी? और एक बार ध्यान दें, ये हम पहले कोलिजन के बाद की बात कर रहे हैं। ये h1 वाले पाथ के लिए, h1 वाले पाथ के लिए इनिशियल पॉइंट नीचे होगा ग्राउंड पर, फाइनल पॉइंट h1 height के ऊपर होगा जहां की वेलोसिटी जीरो, यहां की वेलोसिटी v1, इसलिए final velocity zero, initial velocity v1, acceleration downward direction में, मोशन अपवर्ड डायरेक्शन में। इसको सॉल्व करते रहें। Zero is equal to V one का स्क्वायर, we one का स्क्वायर कितना होगा? ये we one है, इसका स्क्वायर करने पर मिलेगा ई स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा टू जी एच, और यहाँ पहले से ही क्या है minus two G H one, यहाँ से two G two G common निकलेगा और दोनों जगह से जीरो के डिवाइड में आके जीरो हो जाएगा। यानी इक्वेशन मिली जीरो इज इक्वल टू, हाँ जी बताइए कितना है, E square into H minus H one. यहाँ से हमको पता चला एच वन कितना है, एच वन है E square times of H. ये समझे, एच वन की वैल्यू हमको मिल गई H one is equal to E square times of H, H one is equal to E square times of H. Similarly अगर ये ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ आता है तो दोबारा एच वन डिस्टेंस कवर करेगा, वो भी ई स्क्वायर इंटू एच के बराबर होगा। जब वो यहाँ से वापस आएगा, अब दूसरे कोलिजन से पहले, दूसरे कोलिजन से पहले डाउनवर्ड डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी कितनी होगी, we one होगी।
देखो जी, ऊपर जाने का डिस्टेंस h1, नीचे आने का डिस्टेंस h1, acceleration same. तो जब वो ऊपर जा रहा था तो अपवर्ड डायरेक्शन में वेलोसिटी गिवन पॉइंट पे v1 थी, तो इसी पॉइंट पे नीचे आते वक्त वेलोसिटी v1 ही होंगी, लेकिन डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगा। तो ये v1 कौन सी वेलोसिटी है? दूसरे कोलिजन से पहले की वेलोसिटी, जिसको हम इनिशियल वेलोसिटी कहते हैं। कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन चेंज नहीं होगा क्योंकि सरफेस चेंज नहीं हुआ। अब हम कौन से कोलिजन की बात कर रहे हैं? सेकेंड कोलिजन की। यहाँ फर्स्ट हो गया, यहाँ सेकेंड कोलिजन, अब थर्ड कोलिजन की बात कर रहे हैं। इस जगह पर जो कोलिजन होगा उसकी बात कर रहे हैं। रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन, मान लेते हैं वो v1 velocity से स्ट्राइक किया और v2 velocity से वापस गया, v2 velocity से वापस गया, तो सेपरेशन की वेलोसिटी कितनी है? v2 के बराबर, और अप्रोच की वेलोसिटी कितनी है? v1 के बराबर। अगेन यहाँ दूसरा सरफेस ग्राउंड है जिसके अंदर कोई मोशन नहीं, वेलोसिटी का वैल्यू जीरो होगा। डेटा यहाँ लिख लीजिए। अभी हमने कैलकुलेट किया है v1 के बारे में। So E is equal to v2 upon v1 कितना है, v1 को यहाँ मल्टीप्लाई में लेकर आ जाओ, और v1 कितना है, v1 है E under root of two G H is equal to, और यहाँ पहले से ही एक E है, ये v1 की वैल्यू हमने लिखी E under root two G H, और ये E as it is is equal to v two. यहाँ से हमको पता चला E square under root of two G H is equal to v two. ये है वो वेलोसिटी जिसके साथ वो वापस जाएगा, जिसके साथ वो वापस जाएगा। अब देखो हमको पता करना है एच टू, अगर ये इस वेलोसिटी के साथ वापस जाने वाला है, इस वेलोसिटी के साथ ये वापस जाने वाला है, तो फाइनल पॉइंट पे उसकी वेलोसिटी हो जाएँगी जीरो। अगेन ये इक्वेशन यूज करो, इक्वेशन क्या है, v square is equal to U square plus two A S. जब वो फाइनल पॉइंट पे पहुँच जाएगा सेकेंड कोलिजन में, मैं डायग्राम यहाँ बना लेता हूँ, सेकेंड कोलिजन में जब वो ऊपर की तरफ जा रहा था तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, इनिशियल वेलोसिटी थी we to. जब वो हाईएस्ट पॉइंट पे पहुँच जाएगा तो उसकी फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी जीरो, और ये जो वर्टिकल डिस्टेंस वो कवर करेगा उसको हमने एच टू का नाम दिया, ठीक है ना। इक्वेशन है v square equal to U square plus two A S. Final velocity कितनी, जीरो, इनिशियल वेलोसिटी का स्क्वायर, इनिशियल वेलोसिटी है we to, we to का स्क्वायर ये हो जाएगा E square under root two G H का स्क्वायर, मतलब हो जाएगा ई रेस टू फोर, और under root two G H का स्क्वायर टू जी एच हो जाएगा, minus two times of acceleration कितना, एक्सेलरेशन माइनस जी, इस वजह से ये माइनस आया, और एस कितना, एस की जगह पर आ जाएगा एच टू। इतना समझे, यहाँ तो जीरो है, ये टू जी इस जगह के टू जी को कॉमन ले लेगा और इस तरफ आकर जीरो हो जाएगा, यानी इक्वेशन बची zero is equal to E raise to four H minus H two. यहाँ से हमको पता चला एच टू बराबर E raise to four H, H two बराबर E raise to four H, H two बराबर E raise to four H. अगर यही कैलकुलेशन हम आगे करते रहें, मैं डेटा आप, आप, आपके सामने लिख लेता हूँ। एच वन कितना आया, एच वन आया E square H, H two कितना आया, एच टू आया E raise to four H. अब आप मुझे बताइए एच थ्री कितना आएगा, एच थ्री कितना आएगा? एच थ्री आएगा e raise to six h और ये सिलसिला चलता रहेगा। हमको पता क्या करना है? हम पता करना चाहते हैं टोटल हाइट कितनी, टोटल हाइट कितनी। ये इक्वेशन मैं आपके सामने लिख लेता हूँ। टोटल हाइट, सबसे पहले तो वो ऊपर से नीचे की तरफ आया, तो ऊपर से नीचे आने में कितना डिस्टेंस उसने कवर किया? एच के बराबर डिस्टेंस कवर किया। उसके बाद कोलाइड किया, कोलाइड करने के बाद वापस गया, कितना डिस्टेंस वापस गया? एच वन डिस्टेंस वापस गया। और वापस नीचे भी आया, कितना डिस्टेंस वापस आया? एच वन के बराबर, इसलिए टू एच वन हो जाएगा। उसके बाद दो बार आकर टकराया, दो बार आकर टकराया और ऊपर गया, कितना डिस्टेंस ऊपर गया? एच टू के बराबर ऊपर गया। और उसके बाद नीचे आया, कितना डिस्टेंस वापस आया? एच टू के बराबर नीचे वापस आया, इसका मतलब टू एच टू, और ये सिलसिला चलता रहेगा, सॉरी टू एच थ्री, और आगे कंटिन्यू होगा। डेटा लिख लीजिए, एच कितना है, एच कितना है, एच तो एच है, और two h, two times of H one कितना, एच वन अभी हमने कैलकुलेट किया, एच वन कितना है, E square times of H, ये two as it is, H two कितना, एच टू है e raise to four times of h plus यहाँ का two as it is, H three कितना होगा, e raise to six times of h, और ये काम चलता रहेगा। ठीक है जी, ये एच एज it is. यहाँ हर जगह से two h, two h, two h common निकाल दो। टू एच कॉमन निकालने के बाद पहली जगह पर क्या बचेगा, ई स्क्वायर, यहाँ ई रेस टू फोर है, ये ई रेस टू फोर बच गया, टू एच तो कॉमन आ गया, उसके बाद है ई रेस टू सिक्स, और ये काम चलता रहेगा आगे। ठीक है ना। अच्छा, जिसे लिखा जा सकता है ये एच एज it is और ये टू एच भी एज it is, ये ई स्क्वायर को हम ई स्क्वायर लिखते हैं और ये ई रेस टू फोर को हम लिखते हैं ई स्क्वायर ब्रैकेट स्क्वायर। ठीक है ना। ई रेस टू सिक्स को हम लिखेंगे ई स्क्वायर ब्रैकेट क्यूब, और ये काम चलता रहेगा। ठीक है। अच्छा, अब यहाँ हमको एक आइडेंटिटी यूज करना है। वो आइडेंटिटी क्या कहती है? आइडेंटिटी कहती है कि अगर हम बाइनोमियल एक्सपांशन का फॉर्मूला देखें, कौन सा फॉर्मूला देखना है? फॉर्मूला हमको देखना है x plus x square plus x cube plus so on. इसका जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला आपको याद करना है। इसका फॉर्मूला होता है x upon one minus x. यहाँ ये टर्म जो हमने कॉमन निकाला, अगर हम यहाँ ये इक्वेशन को अप्लाई करके देखें तो हमारे पास इक्वेशन क्या मिल रही है, ई स्क्वायर, ई स्क्वायर का स्क्वायर, ई स्क्वायर का क्यूब, इसी तरह ये टर्म आगे चल, चल रहे हैं। यानी एक्स की जगह पर है ई स्क्वायर, एक्स की जगह पर ई स्क्वायर, उसके बाद ई स्क्वायर का स्क्वायर, उसके बाद e square to the power three, e square to the power three. ये सिलसिला जब चल रहा है आगे तो इसका आंसर कितना आना चाहिए, एक्स की जगह पर आ जाएगा ई स्क्वायर और वन माइनस एक्स की जगह पर आ जाएगा वन माइनस ई स्क्वायर। तो ये जो पूरा टर्म है ना, ये जो पूरा टर्म है कौन सा, सॉरी ये जो पूरा टर्म है इसकी जगह पर क्या लिखा जा सकता है, h as it is plus two h as it is, और ये पूरे टर्म की जगह पर लिखा जा सकता है e square upon one minus e square. इतना समझा? मेरे पास जगह थोड़ी कम है इसलिए मैं इक्वेशन को दूसरे पेज पर लेता हूँ। टोटल हाइट हमने निकाली है, टोटल हाइट कैपिटल एच बराबर है capital H is equal to, capital H is equal to H plus two H under the bracket of E square upon one minus E square. यहाँ तक समझ गए? कुछ कॉमन निकलेगा, एच कॉमन निकल जाएगा, क्या बचा one plus two E square upon one minus E square. Cross कर लो, कितना होगा H under the bracket of one और one minus E square multiply में आ जाएंगे, so one minus E square plus two E square upon one minus E square. ठीक है, सो ये टू ई स्क्वायर और माइनस ई स्क्वायर सॉल्व होकर बन जाएंगे one minus E square, sorry E square plus two E square, तो बचा one plus E square upon one minus E square. ये हमारा टोटल हाइट का फॉर्मूला मिल जाएगा। सो कैपिटल एच बराबर हो जाएगा H under the bracket of one plus E square upon one minus E square. ये एच कौन सी हाइट है? ये वो इनिशियल हाइट है जिसके थ्रू हमने ऑब्जेक्ट को ड्रॉप किया, और ई के माने कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन के हैं। ऑप्शन चेक कर लें, ऑप्शन होना चाहिए H under the bracket one plus E square upon one minus E square. So option A should be correct, option A correct होना चाहिए। ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका रिजल्ट आप स्टैंडर्ड याद भी रख सकते हैं कि अगर एच हाइट से ऑब्जेक्ट को ड्रॉप किया गया, सरफेस का कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन ई के बराबर है, तो वहाँ जो हाइट होगी, यहाँ जो डिस्टेंस वो कवर करेगा वो बराबर हो जाएगा H under the bracket of one plus E square upon one minus E square. So option A should be correct. आया समझ?